हेलो गुड आफ्टरनून दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BPSC 134 का आपका चैप्टर नंबर जो 11 है या यूनिट नंबर 11 जो आपका वैश्वीकरण, और वैश्वीकरण में हम देखेंगे कि इसमें जो आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है वैश्वीकरण क्या है और vaishvikaran ke aayam बताइए। कई बार को एग्जाम में क्वेश्चन को पूछा भी गया। क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, मैं क्वेश्चन को अगर आप बोल देता हूँ आपसे, क्वेश्चन क्या था एग्जाम में, vaishvikaran के विभिन्न आयामों पर चर्चा कीजिए। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि vaishvikaran के विभिन्न आयामों पर चर्चा कीजिए। इससे पहले एक और वीडियो vaishvikaran के ऊपर बना दी गई कि vaishvikaran की विशे-, vaishvikaran की विशेषताएं और vaishvikaran क्या होता है। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप उस वीडियो को पहले देख लीजिए और फिर आकर के आप इस अगर वीडियो को देखेंगे तो आपको ज़्यादा लाभ मिलेगा। दोनों वीडियो को अगर आप देखेंगे तो आप अपने एग्जाम में एक क्वेश्चन को ज़रूर अटेम्प्ट कर पाएंगे, आप इससे अच्छे से अच्छे vaishvikaran को समझ सकते हैं। तो क्वेश्चन क्या रहता है, मैंने बोल दिया vaishvikaran के विभिन्न आयाम बताइए। तो सबसे पहले हम यहाँ देखते हैं क्या है vaishvikaran। तो vaishvikaran की हम परिभाषा देखते हैं, क्षेत्रीय एवं स्थानीय वस्तुओं एवं सेवाओं का, यानी कोई भी वस्तु जो है, चाहे क्षेत्रीय है चाहे स्थानीय वस्तुएं जो हाँ, कुछ कोई भी सामान है, कोई भी प्रोडक्ट है, कोई भी वस्तु है, उसका अंतर्राष्ट्रीय प्रवाह पर, मान लीजिए भारत की अगर कोई वस्तु पाकिस्तान में बिक रही है, पाकिस्तान की कोई वस्तु चीन में बिक रही है, चीन की कोई वस्तु भारत में बिक रही है, अमेरिका की कोई वस्तु भारत में बिक रही है, भारत की कोई वस्तु यूरोप में जाकर बिक रही है, यानी क्षेत्रीय और स्थानीय जो वस्तु होती है या जो सेवाएं होती हैं उनका अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो प्रवाह होता है, यानी अलग-अलग मार्केट में जाकर को जो बेचती हैं, उसी को हम कह सकते हैं कि vaishvikaran बोला जाता है। और ये vaishvikaran की आधुनिक परिभाषा है। अब देखेंगे कि vaishvikaran किन-किन क्षेत्रों में होता है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो vaishvikaran कौन-कौन से क्षेत्रों में रहा, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं। vaishvikaran पहला क्या है, पूंजी। पूंजी का vaishvikaran होता है। आपने देखा होगा एक देश की पूंजी दूसरे देश में जाकर लग रही है, ठीक है, पूंजी का प्रवाह रहा। आपने देखा कई सा-, कई सारे देशों की कंपनियां होती किसी दूसरे देश में ल-, लाकर लग रही हैं। हमारे देश में आपने देखा हो कि पूंजी का, जैसे हमारे देश में चाइना की कंपनियां लगी हैं, जापान की कंपनियां लगी हैं, अमेरिकन कंपनियां लगी हैं, उसी प्रकार की, अ, जो हमारी अंबानी जी की कंपनी है ऑस्ट्रेलिया में लग रही हैं, या हमारे भारत की कंपनी जैसे टाटा है, उम, और कई सारी कंपनी है, बजाज हैं, दूसरे देशों में लगी हुई हैं। तो यानी पूंजी का क्या हो रहा है, प्रवाह हो रहा है। vaishvikaran के द्वारा क्या होता है, पैसा यानी जो पूंजी है उसका भी प्रवाह होता है। आपने देखा कि कई सारे निवेश आते हैं, निवेश करते हैं, यहाँ पर कंपनी लगाते हैं, उद्योग धंधे लगाते हैं, तो इससे क्या रहा, पूंजी का भी प्रवाह हो रहा। दूसरा क्या, vaishvikaran के क्या कारण हो रहा, बुद्धि का प्रवाह होता। आपने देखा कि कई सारे थिंकर हैं जिनके जो विदेश के हैं, विदेशी हैं, जैसे कार्ल मार्क्स हैं, सिसरो हैं, लेनिन हैं, या जितने भी विचारक हैं, बुद्धि का यानी, यानी जो हमारा नॉलेज है, नॉलेज का भी ज्ञान वैश्वीकरण के कारण ही प्रकाश हो रहा है। जैसे आप देखेंगे कि हम न्यूटन को कैसे जानते हैं, कार्ल मार्क्स को कैसे जानते हैं, इन सारे जितने भी थिंकर हैं, पॉलिटिकल साइंस के हैं, साइंस के जितने भी विचारक हैं, जो बुद्धि है, जो साइंस है, उसको हम कैसे समझ रहे हैं। जितने भी थिंकर हैं, सोशोलॉजी के थिंकर हैं, पॉलिटिकल साइंस के थिंकर हैं, हिस्ट्री हिस्टोरिकल हैं, ये जिन लोगों के बारे में हम पढ़ रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं, उनके बारे में उनकी जो बुद्धि रही, वो बुद्धि का भी तो प्रभाव ये किसके कारण हो रहा है, वैश्वीकरण के कारण ही तो हो रहा है। अगर हम मान लीजिए न्यूटन को पढ़ते हैं, अन्य साइंटिस्टों को पढ़ते हैं, कार्ल मार्क्स को पढ़ते हैं, अरस्तु को पढ़ते हैं, तो इनको हम कहाँ से पढ़ पा रहे हैं? क्योंकि ये वैश्वीकरण के कारण ही तो हम इसको पढ़ पा रहे हैं। दूसरा तीसरा क्या होता है, वस्तुओं का भी प्रभाव होता। आपको जैसे मैंने कि एक देश की वस्तु दूसरे देश में जा करके बिक रही है, वैश्वीकरण के द्वारा जैसे मैंने बताया कि हमारा जो प्रोडक्ट है, भारत के जो मसाले हैं, जो कपड़े हैं, वो विदेशों में जा कर के बिक रहे हैं। और वैश्वीकरण की यह प्रक्रिया कोई आज की नहीं, बल्कि वैश्वीकरण आप कह सकते हैं सिंधु घाटी की सभ्यता से चला रहा, तब से वैश्वीकरण हो रहा है। और एक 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 जगह से वस्तुएँ जब दूसरी जगह बिकने जाती हैं, हमने देखा कि चाइना का जो प्रोडक्ट होता भारत में आके बिक रहा है, भारत का जो प्रोडक्ट है किसी और देश में जाकर बिक रहा है। वस्तुओं का भी क्या होता, आदान प्रदान हो रहा। अब हम देखेंगे सेवाओं का भी आदान प्रदान होता। सेवाओं के आदान प्रदान में हम कह सकते हैं कि आपने देखा होगा कि जैसे अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, या इतनी सारी कंपनी हो, क्या करें सेवाओं को आदान प्रदान। फ्लिपकार्ट यहाँ की कंपनी नहीं है, अमेजोन यहाँ की कंपनी नहीं है, गूगल हमारे देश की कंपनी, फिर भी हमारे देश में क्या सेवाओं का आदान प्रदान कर रही है ना, लोगों को लाभ पहुँचा रही हैं। आप आज हम देखते हैं कि अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, इनसे हम सामानों को खरीदते हैं, यानी इनसे हम क्या सेवाएँ ले रहे हैं। जोमेटो है, इतनी सारी कंपनियाँ हैं जो यहाँ पर लगी हुई हैं। जैसे आज हम गूगल पे करते हैं, फ़ोन पे करते हैं, तो कहाँ की कंपनियाँ हैं, गूगल पे है, फ़ोन पे है, कहाँ की कंपनियाँ, विदेश की कंपनियाँ हैं। और यहाँ पर क्या करें, आकर अपनी सेवाओं को देते हैं। तीसरा हम कह सकते हैं विस्तार और विचारों का विस्तार हो रहा, यानी कौन कौन से विचार, कई तरह के विचार हो सकते हैं। जैसे फिल्मों के जरिए हम लोग हॉलीवुड की फिल्में देखते हैं, क्यों देखते हैं? क्योंकि वैश्वीकरण के द्वारा ही तो हॉलीवुड की फिल्में देख रहे हैं, और वहाँ के हॉलीवुड के जो लोग हैं उनके विचार भी साझा करते हैं, यानी वैश्वीकरण के द्वारा विचारों का भी आदान प्रदान होता है। जैसे भारत की फिल्में चाइना में जाके लग रही हैं, चाइना की फिल्में भारत में लगती हैं। दूसरा, जो फिल्मों के द्वारा आदान प्रदान, यानी विचारों का भी तो आदान प्रदान हो रहा है। अगला कह सकते हैं कि अगला श्रम का भी आदान प्रदान हो रहा है। आप सब लोग देखेंगे श्रम का भी आदान प्रदान होता रहता है कि हमारे देश के लोग दूसरे देश में काम करने के लिए जाते हैं, कि किस कारण हो रहा, वैश्वीकरण के ही तो कारण हो रहा है। हम आज देखा होगा, आप सबको पता होगा कि भारत के जितने भी इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, अमेरिका में जितने डॉक्टर्स हैं उनमें से 80% बाहर के डॉक्टर हैं, और 80% में से 60% जो डॉक्टर हैं, इंजीनियर्स हैं अमेरिका में, सारे कहाँ से हैं, भारत के हैं। तो आपने देखा होगा आज जैसे हम फ्लिपकार्ट की बात करें, अमेजोन की, आपने गूगल का भी नाम सुना होगा, उसमें जितने हैं विदेशी काफ़ी लोग काम करते हैं, भारतीय लोग ऐसे भारत के आपने कई सारे देखा, ट्विटर है, गूगल है, उसके सीईओ कौन है? इंडियन ही तो सीईओ हैं। तो देख रहे हैं यानी श्रम का भी क्या हो रहा है, आदान प्रदान हो रहा है। किसके कारण? यानी श्रम का भी आदान प्रदान हो रहा है, वैश्वीकरण के कारण ही तो हो रहा है। तीसरा कह सकते हैं भाषा व संस्कृति का, भाषा और संस्कृति का भी वैश्वीकरण के कारण ही आदान प्रदान हो रहा है। कैसे हो रहा है? जैसे आपने, हम लोग क्या अंग्रेजी भाषा को जानते हैं, बहुत सारे दूसरे लोग जो हैं हिंदी भाषा को सीख रहे हैं। हम जैसे यहाँ पर चाइनीज को भी सीखते हैं, अन्य भाषाओं को भी देखते हैं, सीख रहे हैं, फ्रेंच को सीख रहे हैं। आपने देखा कि हमारे देश के कई सारे प्राइवेट स्कूलों में फ्रेंच भाषा पढ़ाई जाती है, कई इंग्लिश भाषा हम सीख रहे हैं। हमारी भारतीय भाषाओं को जापान में, जैसे जापान के लोग हिंदी सीख रहे हैं, अमेरिका लोग भी हिंदी सीख रहे हैं। तो यानी वैश्वीकरण के कारण ही क्या हो रहा है, भाषाओं का और संस्कृति का भी आदान प्रदान हो रहा है। जैसे हमारा जो खान पान है, हम जैसे यहाँ पर हम लोग क्या पिज़्ज़ा बर्गर ये सारी चीज़ें खाते रहते हैं, तो क्या है वैश्वीकरण के कारण ही तो खान पान हो रहा। जो नए नए कपड़े आ रहे हैं, नए नए जो ब्रांड आ रहे हैं, ये वैश्वीकरण के कारण ही तो हो रहा। आज हम देखते हैं कि हमारे पहनावे में कितना बदलाव आ गया, किसके कारण हो रहा, ये वैश्वीकरण के कारण ही तो हुआ है। अगला क्या, प्रौद्योगिकी का भी विस्तार हो रहा। आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में कितना विस्तार हुआ है। भारत ने, आपने सुना कि भारत ने राफेल खरीदा है, कहाँ से खरीदा? फ्रांस से खरीदा। क्यों हमने खरीद लिया उनसे फ्रांस से राफेल को? क्योंकि वैश्वीकरण के कारण, वैश्वीकरण हुआ तभी तो हम खरीद पा रहे हैं। जैसे हम सब लोग कई सारे चाइनीज़ का प्रोडक्ट का यूज करते हैं, जो टेक्नोलॉजी हो रहा है, आप देखते हो कि जैसे हमारे देश में मोबाइल आते हैं, एप्पल के मोबाइल आते हैं, तो कहाँ से? अमेरिका से आ रहे हैं एप्पल के मोबाइल। यानी प्रौद्योगिकी का भी वैश्वीकरण के कारण क्या हो रहा है, संचार हुआ है। यानी प्रौद्योगिकी भी यानी टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में भी क्या है, वैश्वीकरण के, वैश्वीकरण हुआ तभी तो हम अलग-अलग टेक्नोलॉजी को सीख पा रहे हैं। मोबाइल में इतनी सारी टेक्नोलॉजी आती है, हर दिन आप देखते हो कि नया-नया मोबाइल लॉन्च हो जाता है, नई नई चीज़ें आ जाती हैं। किसके कारण हो रहा है? वैश्वीकरण के ही कारण तो हो पा रहा है। अब हम देखेंगे इसमें जो आपका मेन बहुत क्वेश्चन आता है और हर बार परीक्षा में पूछा जाता है, वैश्वीकरण के आयाम बताइए। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वैश्वीकरण के आयाम बताइए। तो वैश्वीकरण के कौन कौन से आयाम? तो सबसे पहले क्या था, राजनैतिक आयाम। पहले आपकी क्या रहेगी हेडिंग हम लिखना, राजनैतिक आयाम। दूसरा क्या होता, आर्थिक आयाम। तीसरा होता सांस्कृतिक आयाम। वैश्वीकरण के कौन कौन से आयाम? राजनैतिक आयाम है, आर्थिक आयाम है, सांस्कृतिक आयाम है, पर्यावरण आयाम है, पर्यावरणीय जिस प्रकार वैश्वीकरण के द्वारा पर्यावरण को लेकर के काम हो रहा, भू राजनैतिक आयाम है। ये पांच प्रकार के क्या हैं, वैश्वीकरण के आयाम हैं। तो इन्हीं हम पांच आयामों को क्या करेंगे, यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम चलते हैं। तो सबसे पहले हम पहले आयाम के बारे में यहाँ पर कर, क्या करते हैं, चर्चा करते हैं। तो वैश्वीकरण का जो पहला आयाम है उसको देखते हैं। यहाँ पर देखिएगा वैश्वीकरण के आयाम क्या, राजनीतिक आयाम। देखो रा, राज, राजनीति में वैश्वीकरण होने से क्या हो रहा, राज्य की सत्ता में क्या हुआ, विस्तार भी हुआ और कमी भी आई है। देखो आप देखा होगा कि वैश्वीकरण के कारण क्या हो रहा, राज्य की सत्ता यानी जो स्टेट की पावर है वह कम भी हो रही है और स्टेट की पावर बढ़ी भी है। स्टेट की पावर बढ़ कैसे रही, अब मैं आपको बता दूं स्टेट की पावर कैसे बढ़े। जैसे एक बात बता दूं, आपने सुना होगा कुलभूषण जाधव का जो मामला रहा है, पाकिस्तान ने कुलभूषण जाधव को किडनैप कर लिया, अपने देश में ले गए, उनको बताया कि जासूस है, उनको फांसी दे रहे थे। लेकिन भारत ने क्या किया, उसको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में ले गया, जहां पर उन, उन इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने कुलभूषण जाधव की फांसी पर क्या लगा दिया, उसने प्रतिबंध लगाया। नहीं तो अभी कुलभूषण जाधव जी को तो पाकिस्तान ने फांसी पर चढ़ा दिया होता। दूसरा, राज्य की सत्ता में कमी है, यानी राज्य अब नागरिकों पर मनमानी, आ, मनमानी अधिकार नहीं लगा सकते हैं, नागरिकों के अधिकारों का शोषण नहीं कर सकते हैं, यानी राज्य की सत्ता में क्या रही, कमी भी रही। तो जैसे देखो राज्य की व्यवस्था में क्या है, देखो राज्य का जो दायरा है, कानून व्यवस्था तो बढ़ी है, राज्य की अगर हम दायरे की बात करें तो राज्य की सत्ता में क्या, राज्य की सत्ता बढ़ी है। जैसे मैंने आपको कुलभूषण जाधव वाला मामला बताया, यानी ये सब किसके कारण हो रहा है, वैश्वीकरण के कारण ही तो संभव हो पाया है। दूसरा, आप आज आप सब लोग देखते होंगे कि को-, कोई भी सरकार अगर नागरिकों का हनन करती है तो तुरंत ही वहाँ पर मानवाधिकार वाले आ जाते हैं। आपने सुना होगा ना कि हम कुछ नहीं कर सकते हैं, नहीं तो मानवाधिकार ह्यूमन राइट्स कमीशन वाले आ जाते हैं। यानी क्या हो रहा है कि राज्य की सत्ता, वैश्वीकरण के कारण क्या हो रहा है, राज्य की जो सत्ता है यानी स्टेट की जो पावर है उसमें क्या ही कमी है। नागरिकों को क्या, राज्य को अधिकार देने पड़ते हैं, राज्य नागरिकों के अधिकार का कभी भी हनन नहीं कर सकता। अगर कोई भी राज्य नागरिकों का हनन करता है तो उस पर क्या होगा, उस राज्य पर अंतर्राष्ट्रीय दबाव बन जाएगा, यानी राज्य की सत्ता में क्या कमी भी आई है, कमी भी आज को देखते हो। अगला क्या है यहाँ पर देखेंगे, नागरिकता में बदलाव हो रहा। आपने देखा होगा कि वैश्वीकरण के कारण ही क्या भारत के बहुत सारे लोग दूसरे देशों की जाकर नागरिकता ले रहे हैं, बहुत सारे लोग भारत की नागरिकता ले रहे हैं। आपने देखा कि बहुत सारे हमारे एक्टर हैं, हीरो हीरोइन हैं, वो क्या विदेश में जाकर के अपने घर बनवाते हैं, कोई कनाडा की नागरिकता ले रहा, कोई स्विट्जरलैंड की नागरिकता ले लेता। ये कहाँ कैसे ले लेते हैं, इसका कारण क्या है? वैश्वीकरण के कारण ही तो हम नागरिकता को ईजिली ले पा रहे हैं। आपने देखा कि वैश्वीकरण के कारण ही अब किसी भी देश का कोई भी नागरिक कहीं पर भी जा करके कुछ टाइम पर रह करके वहाँ की नागरिकता को ले सकता है, सिटीजनशिप को ले सकता है। ये राजनीतिक वैश्वीकरण ही आएगा, यानी हम क्या कर सकते हैं, किसी भी देश की नागरिकता ईजिली के ईजिली तौर पर ले सकते हैं, हम वहाँ देश के नागरिक बन सकते हैं, यानी नागरिकता में भी बदलाव आया। तीसरा कह सकते हैं लोकतंत्र, मानवाधिकार और, और सुशासन के विषय में राज्य को लाभ मिला है। जैसे आप देखेंगे कि सभी देशों में लगभग लोकतांत्रिक सरकारें बनती हैं। लोकतांत्रिक ये किसके कारण हो पा रहा है, लोकतांत्रिक सरकारें का गठन क्यों हो रहा, क्योंकि वैश्वीकरण के द्वारा सभी राज्यों पर एक प्रकार का क्या बन रहा है, प्रेशर रहता है। बोलते नहीं हम, हम हमारे देश पर अंतर्राष्ट्रीय दबाव है, इसलिए हमें ये काम करना पड़ेगा, हमें सबकी सुननी पड़ेगी, क्योंकि लोकतंत्र को बढ़ावा मिला। दूसरा मानवाधिकार को ह्यूमन राइट्स कमीशन बन गया। आपने सुना होगा कि ह्यूमन राइट्स कमीशन है, अगर राज्य किसी भी नागरिकों का अधिकारों का हनन करता है तो वहाँ पर ह्यूमन राइट्स कमीशन वाले आ जाते हैं। ये तो इंटरनेशनल के द्वारा क्या हो रहा कि राज्य जो है वह मानव के अधिकारों का कभी भी हनन नहीं कर सकता है। सुशासन के विषय पर राज्य को लाभ मिला, यानी राज्य अब अच्छे से अच्छा शासन कर रहा है, राज्य को भी वैश्वीकरण के बहुत सारे लाभ मिले हैं। राज्य को क्या पूंजी का निवेश हो रहा, पूंजी पैसे मिल रहे हैं, राज्य का विकास हो रहा, यानी वैश्वीकरण के द्वारा कह सकते हैं कि राज्य का भी राज्य भी जो है वो भी विकसित हो रहा। उसके देश में कई सारे देश की कंपनियां आ रही हैं, वो कंपनियां लग रही हैं, जिससे राज्य को भी क्या हो रहा, बहुत ज़्यादा लाभ हो रहा है, उनके देश में निवेश होता है। जैसे हमारे देश में चाइना की कंपनी, ब्रिटेन की कंपनी, इंग्लैंड की कंपनी, अमेरिका की कंपनी, जापान की कंपनी, ये सारी जो कंपनियां हमारे देश में आकर लग रही हैं, इससे क्या हो रहा है, कि हमारे देश को भी में क्या हो रहा कि पूंजी, हमारे राज्य का हो रहा लाभ हो रहा है, राज्य का दायरा, यानी हमारे देश की जो कानून व्यवस्था है वो ज़्यादा सुदृढ़ हो रही है कि कई सारी कंपनियां लगी हैं। नेक्स्ट हम कह सकते हैं यहाँ पर देखोगे W T O, I M F, YONO विकसित और विकसित राज्यों में देश की नीतियों को दखल करते हैं, यानी वैश्वीकरण। आपने देखा होगा कि अगर जो व्यापार है, व्यापार को लेकर भी अंतर्राष्ट्रीय बहुत सारा दखलंदाजी होती है। जैसे चाइना क्या है, चाइना अगर देखोगे आप सब लोग, आपको पता होगा कि चाइना के साथ कई बार हमारे देश के जो रिश्ते हैं वो काफ़ी ख़राब हो जाते हैं, फिर भी हम क्या चाइना से जो प्रोडक्ट आता है भारत में बिकने के लिए हम उसको बंद नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय दबाव रहता है। क्योंकि डब्ल्यू टी ओ के द्वारा यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बोला गया है कि कोई भी देश किसी भी देश में व्यापार को बंद नहीं कर सकता। हमने चीन के साथ क्या कर रखा है, व्यापार पर साइन कर रखा, जिसके कारण हम चीन के व्यापार को भारत में जब कोई भी डोकलाम का मुद्दा आता, जब चीन भारत में घुसता है तो हम क्या चीन के प्रोडक्ट को बंद नहीं कर सकते हैं। इसी कारण क्या है कि एक प्रकार से विकसित और विकासशील देशों की नीतियों में क्या है, जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं ये क्या करते हैं, दखलंदाजी करते हैं। अब जैसे मैंने बताया कि जैसे चीन डोकलाम में घुस गया था, आपने सुना कि चीन की सेना भारत में अंडर आ गई थी, फिर भारतीय सेनाओं ने उनको भगा दिया, लेकिन फिर भी हमारा जो ट्रेड था वो बंद नहीं हुआ। आपने देखा कि होली जब आती है, दिवाली जब आती है तो बोलते हैं ना चाइनीज़ लड़ियों का बहिष्कार करना है, नागरिक करते हैं, बल्कि राज्य कभी भी बहिष्कार नहीं कर पाता है। फिर भी आपने देखा होगा कि, कि भारत सरकार ने कुछ चाइना के जो ऐप्स हैं उन पर पाबंदी लगा दी, लेकिन सभी ऐपों पर पाबंदी नहीं लग पाई है, बल्कि हम उनके हम उनके साथ जो हमारा ट्रेड होता है उस ट्रेड पर भी हम पाबंदी नहीं लगा रहे हैं, क्योंकि ये सारा क्या है अंतर्राष्ट्रीय दबाव हम पर बना रहा है। यानी ये सारा क्या राजनीतिक आयाम के कारण ही तो हो रहा, यानी राजनीति का भी एक प्रकार से क्या हो गया कि वैश्वीकरण हो गया। राजनीति में भी क्या है कि वैश्वीकरण हम जिस प्रकार देखते हैं। अब हम देखेंगे आर्थिक आयाम क्या है। आर्थिक आयाम भी आपके लिए क्या है, बेहद इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखिए आर्थिक आयाम क्या है। देखो आर्थिक आयाम में क्या सबकी अर्थव्यवस्था जुड़ रही है और आपसी सहयोग हो रहा है, यानी आर्थिक आर्थिक वैश्वीकरण के द्वारा एक देश दूसरे देश को क्या कर रहा, आर्थिक आधार पर लाभ करता। जैसे उदाहरण के लिए यहाँ पर लिख रखा है, जैसे जापान भारत में बुलेट ट्रेन बना रहा, यानी हमारे देश का क्या डेवलप करा, आर्थिक आधार पर जापान ने हमारे देश को मदद किया है ना, हमारे देश को पैसे दिए हैं, उसने लोन दिया और पचास वर्षों के लिए उसने दिया है, एक फीसदी ब्याज पर दिया है। यानी क्या हो रहा, एक देश दूसरे देश को, एक देश की अर्थव्यवस्था को क्या आर्थिक लाभ पहुंचा रहा है। जैसे भारत ने जापान से सहयोग लिया, ऐसे भारत ने अमेरिका से भी आर्थिक आधार पर सहयोग लिया। आपने देखा कि आपने सुना होगा कि पाकिस्तान को जो अमेरिका है वो बहुत सारा पैसा देता रहता है। ये किसके कारण हुआ, आर्थिक आयाम ही होता है, यानी आर्थिक वैश्वीकरण हुआ, तभी तो एक देश दूसरे देश का क्या कर रहे हैं, लाभ पहुंचा रहे हैं। एक देश दूसरे देश का क्या करते हैं, आर्थिक आधार पर सहयोग करते हैं, जिससे क्या रहा कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अर्थव्यवस्था पर अभी अगर देखेंगे तो उसका भी वैश्वीकरण हो गया है।
स्वतंत्रता का आदान प्रदान होता है। दूसरा कि ट्रेड, आर्थिक आधार पर अगर हम देखें तो कोई भी कहीं पर भी जा कर के ट्रेड कर सकता है, किस कोई किसी को रोक टेक ही नहीं। आपने जैसे मैंने डब्ल्यू टी ओ के द्वारा क्या भारत और चीन, भारत और चीन के रिश्ते खराब हो जाते हैं, लेकिन व्यापार बंद नहीं होता। भारत पाकिस्तान के दोनों देशों के रिश्ते में अगर कड़वाहट आती है, अगर कोई भी मनमुटाव होता है, लेकिन फिर भी हम पाकिस्तान के साथ ट्रेड को ख़त्म नहीं कर पाते। यानी एक प्रकार से कह सकते हो आर्थिक स्वतंत्रता है, यानी अंतर्राष्ट्रीय कानून इस प्रकार के बने हुए हैं कि आर्थिक स्वतंत्रता के द्वारा आप किसी भी ट्रेड पर रोक नहीं लगाए। यानी एक प्रकार आर्थिक आयाम में ही कह सकते हैं ना कि चीन के साथ रिश्ते खराब हो रहे हैं फिर भी हम उसको रोक नहीं पाते हैं। पाकिस्तान के रिश्ते के साथ रिश्ते थोड़ा कड़वाहट आती है, खराब होते हैं, फिर भी हम उनके साथ ट्रेड को बंद नहीं कर पाते हैं, बल्कि ट्रेड चलती ही रहती है। यानी इसी प्रकार से कहते हैं कि आर्थिक आयाम में अगर देखेंगे तो स्वतंत्रता बढ़ी है, यानी एक कोई भी देश जाकर के दूसरे देश में क्या कर रहा, अपने प्रोडक्ट को बेच रहा, अपने उत्पादन को बेच रहा। इससे करा एक प्रकार से कह सकते हैं कि आर्थिक क्षेत्र में भी क्या है कि भूमंडलीकरण यानी जिसको वैश्वीकरण हुआ है। नेक्स्ट हम कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बाजार का निर्माण हो रहा। आप देख रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बाजार बन रहे हैं, बाजारों का निर्माण। जैसे आपने सुना कि हमारे देश में अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, ये सारी जो कंपनी है अपना प्रोडक्ट बेचते हैं। क्या अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, कहाँ की कंपनी है? विदेशी कंपनी है, फिर भी भारत में क्या करती हैं, व्यापार करती हैं। आपने सुना कि हम लोगों को अगर कुछ भी लेना रहता है तो हम क्या अमेजोन पर जाकर ले लेते हैं, फ्लिपकार्ट पे ले, ले, जाकर ले लेते हैं। अब जैसे मुझे कोई बुक लेनी रहती है तो मैं अमेजोन से मंगवा लेता हूँ, फ्लिपकार्ट से मंगवा लेता हूँ, बड़ी जल्दी बुक आ जाती है। या क्या ये जो कंपनियाँ लगी हुई हैं, एक क्या आर्थिक क्षेत्र में आर्थिक वैश्वीकरण हुआ तभी तो आकर लगी हैं कि जैसे अमेजोन भारत में आई है, फ्लिपकार्ट आई है, ऐसे बहुत सारी कंपनियाँ जो भारत में आकर के लगी, ये आर्थिक वैश्वीकरण के कारण ही तो हो रहा। जब वैश्वीकरण हुआ तभी तो अमेजोन फ्लिपकार्ट की जो कंपनी है वो भारत में आकर लगी और भारत के लोगों को कितना लाभ हो रहा। ये आर्थिक वैश्वीकरण से क्या हो रहा, लाभ भी होता। व्यापार संतुलन में वृद्धि हो रही, यानी व्यापार को भी हम संतुलन संतुलन कर पा रहे हैं। व्यापार संतुलन कैसे होता, मान लीजिए कि अगर व्यापार में अगर मान लीजिए कि मान लीजिए अगर जो डिलीवरी करती है जो कंपनी है, जैसे अमेजोन है, अमेजोन अकेली ही कंपनी रहेगी तो अपना प्रोडक्ट का जो मूल्य होगा वो कितना भी बढ़ा देगी। यानी एक कंपटीशन होने से क्या हो रहा कि एक अच्छा हो रहा, यानी कह सकते हैं कि व्यापार में जो संतुलन उसमें भी वृद्धि हो रही। जैसे अब चाइना भारत में व्यापार करता है, क्या चाइना क्या करता है, भारत में व्यापार करता है, तो भारत भी चाइना में जा कर के व्यापार करता है। जैसे अमेरिका भारत में व्यापार करता है तो भारत भी जा कर के अमेरिका में व्यापार करता है। इससे क्या व्यापार को संतुलन संतुलन करें। आपने सुना कि व्यापार घाटा कम नहीं होने चाहिए, व्यापार घाटा बराबर होना चाहिए। बराबर के व्यापार के बाद यानी आर्थिक आधार पर हम एक देश दूसरे देश में कर रहा, व्यापार कर रहा, पूंजी का निवेश कर रहा, वस्तुओं को आदान प्रदान हो रहा। दूसरा, वस्तुओं की बहुलता से कीमतों में कमी हो रही।
आपने देखा होगा कि जब एक ही चीज़ को, जब एक ही चीज़ को कई सारी कंपनियां बनाती हैं तो उसका जो प्रोडक्ट रहता है, उसका जो रेट रहता है, जो एमआरपी रहती, वो घट जाती। जैसे मान लीजिए अगर एक चप्पल है, चप्पल एक ही कंपनी बनाएगी तो अपनी मनमर्जी से चप्पल का दाम रख दी। अब मान लीजिए उसी चप्पल को दस कंपनियां बनाती हैं तो एक एक देखी देखी देखा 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 में क्या करेंगी कंपनियां, एक को देख करके दूसरी कंपनी क्या करेगी, अपने मूल्य को कम कर देगी ताकि उसका प्रोडक्ट बिक सके। यानी कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसमें अगर देखोगे आप तो क्या हो रहा है, वस्तुओं की बहुलता से कीमतों में कमी आ रही, यानी अब हमको क्या कम से कम रेट में चीज़ें मिली। वैश्वीकरण के वैश्वीकरण हुआ तभी प्रोडक्ट इतने ज़्यादा हो गए। जैसे हमें आज मान लीजिए कि हमें कोई कोल्ड ड्रिंक पीनी है तो हम कई सारी कंपनियां उनकी कोल्ड ड्रिंक ले सकते हैं, कोई ऐसा नहीं है एक ही कंपनी की आपको कोल्ड ड्रिंक पीनी है। जैसे आपको इग्नू की बुक ले, लेनी रहती है तो क्या आप नीरज पब्लिकेशन की ले सकते हैं, गुल्ली बाबा की ले सकते हैं, और भी कई सारे पब्लिकेशन आ गए हैं जिनकी आप बुक ले सकते हैं। जब इग्नू की हेल्प बुक देने में सिर्फ एक ही पब्लिकेशन होता तो अपनी मनमानी करता, कितने भी रेट रख दें, लेकिन जब बहुत सारे पब्लिकेशन आ गए हैं तो इससे क्या कीमतों में कमी आई है। अगला विदेशी विदेशी निवेश में वृद्धि हुई। आपने देखा कि आर्थिक आयाम में अगर देखोगे तो विदेशी निवेश भी बढ़ा। जैसे मैंने आपको बताया कि भारत में कई सारी विदेशी कंपनियां आकर लग रहे हैं, जिससे भारत का जो विदेशी निवेश है वह क्या हो रहा, लगातार बढ़ता जा रहा। दिन प्रतिदिन हमारा जो विदेशी निवेश है उसमें क्या तरक्की हो रही है। यानी भारत, जैसे भारत की भी कंपनियाँ दूसरे देशों में, हमारा जो निवेश है यानी हमारे देश में क्या विदेश की कंपनियाँ आकर लग रही हैं, ये किसके कारण हो पा रहा, आर्थिक वैश्वीकरण के द्वारा ही तो हो पा रहा है। अगला हम देखते हैं तीसरा जो आपका रहेगा सांस्कृतिक आयाम। वैश्वीकरण का जो आपका रहेगा सांस्कृतिक आयाम। देखिए तो यहाँ पर थर्ड नंबर देखिए, सांस्कृतिक आयाम में किस प्रकार से वैश्वीकरण हुआ है। तो सबसे पहले करते हैं कि संस्कृति पर प्रभाव पड़ा है। सांस्कृतिक वैश्वीकरण होने से सांस्कृतिक पर संस्कृति पर प्रभाव पड़ा है। सबसे पहले खान पान पर प्रभाव पड़ा है। वैश्वीकरण होने से हमारा खान पान बदल गया। जैसे हम लोग क्या पिज़्ज़ा खाते हैं, बर्गर खाते हैं, मोमोज खाते हैं, ये सारी चीज़ें क्या हम लोग खाते हैं ना, वैश्वीकरण हुआ तभी तो खा पा रहे हैं, नहीं तो हम सिर्फ वही हमारे यहाँ पर जो बनता है उसी को खा पाते। जैसे हम लोग पिज़्ज़ा खाते हैं, बर्गर खाते हैं, ये किस क्यों खा पा रहे हैं, क्योंकि वैश्वीकरण हुआ कि जो चाइना में जो प्रोडक्ट बनते थे, जैसे हम मैगी खा रहे हैं, हम फास्ट फूड खाते हैं, तो भारत में तो फास्ट फूड की कभी था नहीं। हमारे यहाँ तो Maggi, burger, chowmein, pizza, hot dog ये सब तो बनते नहीं थे। लेकिन अब क्या हो रहा, वैश्वीकरण के द्वारा ही क्या हो रहा कि हम लोगों का खान पान बदल रहा है, हम लोगों का व्यवहार बदल रहा है, हम लोगों का नेचर बदल रहा, हम लोगों की जो संस्कृति है वो बदल रही। यानी सांस्कृतिक वैश्वीकरण होने से संस्कृति में परिवर्तन होना, जैसे हमारा खान पान बिल्कुल बदल। आपने देखा कि आप आप मार्केट में अगर निकल जाओ तो आपको ऐसा कहीं नहीं मिलेगा जहाँ पर आपको फास्ट फूड की दुकान नहीं मिल जाएगी, फास्ट फूड की शॉप नहीं। ये किसके कारण हुआ, सांस्कृतिक वैश्वीकरण में ही तो हो रहा है कि हमारा खान पान बदल रहा, हमारी भाषा में बदलाव हो रहा, हमारे पहनावे में बदलाव हो रहा। दूसरा क्या, रहन सहन भी हमारा बदला है।
कि हमने रहना भी बदल लिया, पहले हम दूसरी तरह रहते थे, अब हम क्या दूसरी तरह रहें, हमारे पहनावे में भी बदलाव रहा। जैसे हमारे कपड़े हैं, अब हम क्या फॉरेनर कपड़े पहनते हैं, विदेशी जो कपड़े होते हैं उनको भी पहनते हैं, इंडियन कपड़े भी हैं। ये क्या सांस्कृतिक वैश्वीकरण के द्वारा ही तो संभव हो रहा है। यानी हमारे पास कपड़े पहनने में जैसे हम जीन्स पहनते हैं और भी बहुत सारे कपड़े आते हैं, जैसे आप देख रहे हो कि वो सारे कपड़े पहने, तो कहाँ से हो रहा ये? सांस्कृतिक वैश्वीकरण से होने से तो हो रहा कि हमारा खान पान बदल गया, हमारा रहन सहन बदल गया, बल्कि वो काफ़ी बेहतर। जैसे आप देखा कि हम क्या एसी का यूज करते हैं, फ्रिज का यूज करते हैं, एसी और फ्रिज कहाँ से आ गए? ये वैश्वीकरण होने से तो आ रहा है, नहीं तो हमारे जो रहन सहन होगा पूरी तरीके से बदल गया। दूसरा रूढ़िवादिता का अंत हो गया। क्या हो गया? रूढ़ी। रूढ़िवादिता का मतलब होता पुरानी सोच के लोग जो हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कि जब से नई पीढ़ी आई है उसका सोच बदल गया। पुरानी सोच के जो लोग हैं, यानी जो पुरानी बातों में विश्वास रखते हैं, जो पुरानी सोच या पुराने जो लोग होते हैं उन्हें को बोलते हैं रूढ़िवादिता। आपने देखा कि संस्कृति का वैश्वीकरण होने से आप देखो पहले जो लड़कियां होती थी उनको जीन्स पहनने की, इस टाइप की चीज़ें पहनने की वो अनुमति नहीं मिलती थी घरों में, बल्कि अब क्या धीरे धीरे क्या हो रहा, जो पुरानी सोच वाले लोग थे वो अपना क्या रूढ़िवादिता की सोच को छोड़ रहे हैं। अब लड़कियाँ भी जीन्स पहन सकती हैं, बल्कि अपने मोबाइल भी रख सकती हैं। पहले क्या आपने सुना होगा कि कई सारे पंचायतों ने लड़कियों पर मोबाइल रखने पर बैन लगा दिया था, लड़कियां जीन्स नहीं पहन सकती थी, मोबाइल, लेकिन वो जो रूढ़िवादी चीज़ें हैं वो क्या दूर हो रही हैं। आपने देखा कि रूढ़िवादिता का अंत होने में अगर हम देखेंगे जैसे फिल्मों का भी बहुत ज़्यादा रोल है। फिल्मों में देख देख करके हम लोग क्या अपना पहनावा बदल रहे हैं, यानी वो रूढ़िवादिता का अंत किस तरह फिल्मों को देख करके एक प्रकार से विचारों का आदान प्रदान होता है। जो पुरानी सोच के लोग होते हैं, जैसे उन्होंने लड़कियों पर जीन्स नहीं पहनने देंगे, लड़कियों को फ़ोन नहीं रखने देंगे, इस प्रकार की जो रूढ़िवादिता चीज़ें थी उनका क्या अंत हो रहा। अब लड़कियाँ भी जीन्स पहन सकती हैं, मोबाइल भी रख सकती हैं, अब उनके क्या स्वतंत्रता बढ़ रही है। ये क्या सांस्कृतिक वैश्वीकरण के द्वारा ही तो हो रहा कि रूढ़िवादिता जो सोच वाले लोग थे उनका अंत हो रहा। जीवन शैली में बदला, हमारी जो जीवन शैली, हमारा जो लाइफस्टाइल है वो बिल्कुल पूरी तरीके से बदल गया। पहले हम दूसरी तरीके रहते थे, लेकिन जब से वैश्वीकरण हुआ संस्कृति में बदलाव आ गया, हम हमारी जीवन शैली ही बदल गई, हमारा रहन सहन ही बदल गया। हम फिल्में देख करके वैसा ही बनना बनने की कोशिश करते हैं। तो किसके द्वारा? वैश्वीकरण के द्वारा ही तो संभव हो पाया कि हमारी जो लाइफस्टाइल है वो पूरी तरीके से परिवर्तित हो चुकी है, पूरी तरीके से चेंज हो चुकी है। ये सारा सांस्कृतिक वैश्वीकरण के द्वारा ही तो हो पा रहा। अगला कह सकते हैं वैश्वीकरण के कारण त्योहारों का भी प्रचार प्रसार हो रहा, संस्कृति का भी, भाषा का भी हो रहा। त्योहारों का कैसे, जैसे हम लोग क्या क्रिसमस मनाते हैं, आपने सुना कि हम लोग क्या मनाते हैं, क्रिसमस का त्यौहार मनाते हैं, बल्कि भारत का वो त्यौहार है। ये क्रिसमस जो हम मना रहे क्या सांस्कृतिक वैश्वीकरण हुआ है तभी तो हम मना पा रहे हैं। जैसे भारत के जो होली हैं, दिवाली हैं, ये जो सारे त्यौहार होते हैं वो विदेश के लोग, दूसरे देश के लोग मना रहे हैं। जैसे अमेरिका में होली मनाई जा रही है, दिवाली मनाई, इसकी किस का कारण होगा? सांस्कृतिक वैश्वीकरण का ही तो परिणाम है, तभी तो वो लोग होली दिवाली मनाते हैं। हम लोग हमारे देश में देखो क्रिसमस कितने अच्छे तरह से मना सकता है, इस सांस्कृतिक वैश्वीकरण के द्वारा ही संभव हो पाया। अगला हम जो देखेंगे पर्यावरण पर्यावरणीय आयाम, ठीक है, पर्यावरण पर क्या वैश्वीकरण के क्या प्रभाव पड़ा है, अगला यहाँ पर देखेंगे पर्यावरणीय फोर्थ नंबर पे। पर्यावरण के अगर आधार पर देखें जो ग्लोबल वार्मिंग हुई, ग्लोबल वार्मिंग जो हुई है उसको लेकर के भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर देखोगे कई प्रकार की बैठक होती है, कई प्रकार के विवाद विवाद होते हैं ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय जगह पर। जैसे ग्लोबल वार्मिंग है, जलवायु परिवर्तन है, समुद्र के जल में वृद्धि है, ओजोन की कमी है, ये सारी जो मुद्दे हैं इन सारे मुद्दों को कोई एक देश सुलझा नहीं सकता। जब वैश्वीकरण हुआ तभी इन सारे मुद्दों को सुलझाया जा रहा है। यानी पर्यावरण का भी जो इशू है उस पर्यावरण के इशू को, यानी पर्यावरण की जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को कोई एक देश सोल्व नहीं कर सकता। लेकिन जब वैश्वीकरण हुआ तभी तो ही पर्यावरण को बचाने के लिए जो मुहिम है वो आगे बढ़ पाई है। और जब वैश्वीकरण हुआ तभी तो, चाहे वो हमारी ग्लोबल वार्मिंग हो, आपने सुना होगा ओजोन परत में छेद हो गया है, जो सुनामी है, इन सारे इशू पर वैश्वीकरण के द्वारा ही तो काम हो रहा। जो जलवायु में परिवर्तन है, क्लाइमेट चेंज को लेकर के आपने देखा कई बार प्रधानमंत्री जी बोल चुके हैं, बट क्लाइमेट चेंज को लेकर के इंटरनेशनल डिस्कस होता है। तो ये सारा क्या पर्यावरण को लेकर के जो वैश्वीकरण हुआ उसके कारण ही तो संभव, क्योंकि पर्यावरण एक ऐसा इशू है कि पर्यावरण को कोई एक देश ठीक नहीं कर सकता, बल्कि सभी को साथ मिलकर के, यानी अंतर्राष्ट्रीय जब मंच पर्यावरण को बचाने के लिए आगे आएगा तभी तो काम है। आपने देखा कि पृथ्वी सम्मेलन होता है, कई प्रकार के सम, भूमि सम्मेलन होता है, यानी पृथ्वी को बचाने के लिए, जल को बचाने के लिए, जो हम विश्व जल दिवस मनाते हैं, क्यों मना पा रहे हैं? क्योंकि ये पर्यावरण को बचाने के लिए जो वैश्वीकरण हुआ, पर्यावरण वैश्वीकरण के कारण ही जो हम पर्यावरण को, हमारा जो नेचर है, जो क्लाइमेट है, ओजोन परत है, जो समुद्र का जल स्तर में वृद्धि हो रही, उसको वृद्धि ना हो, इसके लिए भी क्या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो काम हो रहे हैं उसी को हम क्या कह सकते हैं, पर्यावरण वैश्वीकरण के द्वारा ही यह संभव हो पाया है। अगला हम कह सकते हैं वैश्वीकरण से पहले उत्तर और दक्षिण के बीच में खाई कौन, यानी पर्यावरण जो था, अगर वैश्विक वैश्वीकरण को हम देखें तो उत्तर और पश्चिम के, उत्तर पश्चिम का मतलब होता गरीब और अमीर के बीच में क्या है, एक खाई को बहुत ज़्यादा चौड़ा कर चुका था। क्या था पहले, क्या था कि अमीर और गरीब देशों के बीच में खाई बहुत चौड़ी हुई, लेकिन जब से वैश्वीकरण हुआ है तो गरीब और अमीर, दक्षिण और पूरब के जो देश हैं, उत्तर और दक्षिण के बीच में जो खाई है, यानी गरीब और अमीर को जो खाई है जो राष्ट्रों में थी, वह धीरे धीरे क्या हो रही है, कम हो रही है। दूसरा भू राजनीतिक आयाम में कह सकते हैं, भू राजनीतिक आयाम में कह सकते हैं कि भू राजनीतिक जो अर्थव्यवस्था है, ठीक है, उसमें भी बदलाव है। भौगोलिक राजनीति, ठीक है, यानी भौगोलिक जो राजनीति होती, आपने देखा कि सेकंड वर्ल्ड वार जो हुआ है, ठीक है, सेकंड वर्ल्ड वार के बाद आपने शीत युद्ध को देखा, तो भू राजनीतिक जो अर्थव्यवस्था है उसमें भी क्या है, बहुत ज़्यादा परिवर्तन आया है। जब सेकंड वर्ल्ड वार चला था वो किसके लिए लड़ा जा रहा था, भूमि के लिए लड़ा जा रहा था, जमीन के लिए लड़ा जा रहा था, यानी एक प्रकार की जमीन के लिए क्या की जाती, राजनीति क्या, एक देश दूसरे पर कब्जा कमाना चाहते हैं। वैश्विक भूगोल क्या, यानी अगर भौगोलिक परिस्थितियाँ देखें तो भूगोल के कारण क्या हो रहा है, बदल रही हैं। यानी अब कोई भी देश, सीमा रेखा तो हम मान ही सकते हैं, अब कोई भी देश जा करके क्या कर रहा है, कहीं पर ट्रेड कर रहा है, कहीं पर व्यापार कर रहा है, कहीं पर जा करके अपनी वस्तुओं को बेच रहा है, तो क्या है भौगोलिक भू राजनीतिक संघर्ष नहीं बचा, यानी पहले जो भूमि को लेकर के संघर्ष था वह धीरे धीरे क्या हो रहा, कम हो रहा, क्योंकि अब जो भू अर्थ भू सीमाएं थी वह क्या हो रही, कम हो रही, क्योंकि अब कोई भी देश जाकर के कहीं पर भी क्या कर सकता है, अपने प्रोडक्ट को बेच सकता है, अपने उत्पादन को बेच सकता है। यानी जो भू भूमि की जो रेखाएं थी या कह सकते हैं जो सीमा रेखा बनी हुई थी वह धीरे धीरे क्या हो रही, कम हो रही है, सीमाहीन दुनिया हो गई। यानी कह सकते हैं कि एक प्रकार की जो बाउंड्री लाइन थी वह धीरे धीरे क्या हो रही है, यानी देशों के बीच में जो बाउंड्री लाइन है, जो कह सकते हैं एलओसी जिन्हें लाइन ऑफ कंट्रोल जो है, वह धीरे धीरे एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि समाप्त हो रही। वो किसके द्वारा है, भू राजनीतिक कारण ही द्वारा। यानी धीरे धीरे क्या हो रहा कि कोई भी देश किसी भी देश में जाकर ट्रेड कर रहा है, व्यापार कर रहा है। इससे क्या हो रहा है कि राजनीतिक जो भू राजनीतिक परिदृश्य था उसमें धीरे धीरे क्या परिवर्तन आ, एक देश दूसरे देश को क्या कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, एक देश दूसरे देश को कर रहे हैं, सहयोग कर रहे हैं। एक प्रकार की जो सीमा बनी हुई थी, आपने देखा है ना कि पूरा विश्व एक वैश्विक गांव के रूप में परिवर्तित हो चुका है। यानी अब कोई बाउंड्री लाइन नहीं बची है, कोई देश नहीं, बल्कि सभी लोग एक दूसरे के देश में जाकर के क्या करते हैं, व्यापार करते हैं, उद्योग लगाते हैं। ये सभी प्रकार के क्या भू राजनीतिक आयाम के कारण ही तो क्या हो पाया है, संभव हो पाया है। अगला हम देखेंगे वैश्वीकरण के प्रभाव और वैश्वीकरण के सकारात्मक प्रभाव, दूसरा कह सकते हैं वैश्वीकरण के नकारात्मक प्रभाव। ये आपके बुक में जरूर लिखा हुआ वैश्वीकरण, ये जो आपका रहेगा वैश्वीकरण के प्रभाव देखेंगे, वैश्वीकरण के लाभ बोलो या वैश्वीकरण के सकारात्मक प्रभाव लिख लें। दूसरा आपके बुक में एक क्वेश्चन है, वैश्वीकरण का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। तो जो आपका रहेगा वैश्वीकरण के नकारात्मक प्रभाव, तो आप नकारात्मक वाले प्रभाव को ही कह कहेंगे कि इसका वैश्वीकरण क्या करेगा, नकारात्मक मूल्यांकन के रूप में क्या करेंगे आप लिखेंगे, ये आपका। दूसरा वैश्वीकरण के लाभ क्या है या वैश्वीकरण से फायदे क्या हैं या वैश्वीकरण का प्रभाव क्या है। जब वैश्वीकरण का प्रभाव बोलेगा तो आपको उन सारी हेडिंग्स को लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं, यहाँ पर देखिएगा वैश्वीकरण से क्या क्या प्रभाव पड़ा है। तो पॉइंट नंबर एक क्या है, सूचना प्राप्त करना आसान हो गया। अब वैश्वीकरण से द्वारा क्या हो गया कि अब हमें किसी देश की इंफॉर्मेशन लेनी है तो हम आराम से सूचना प्राप्त कर सकते हैं। यानी मान लीजिए कि हमें मान लीजिए हमें चीन से सूचना प्राप्त करनी है तो हम इजीली प्राप्त कर सकते हैं, चीन में क्या हो रहा है, चीन में नहीं हो रहा, अमेरिका से सूचना पर, यानी वैश्वीकरण के द्वारा जो सूचनाओं का आदान प्रदान है वह काफ़ी आसान हो गया। अब हमें कहीं जाने की जरूरत नहीं, बल्कि अब तो हम घर पर बैठे ही मोबाइल पर ही देख लेते हैं कहाँ पर क्या हो रहा। अब जैसे आपने देखा होगा कि, कि, कि रूस पर, रूस और उसमें जो युद्ध हो रहा है, ठीक है, जो रूस पर, रूस ने जो युद्ध कर रखा है उसकी जो सूचना है अभी हमें उससे सूचना है क्या जल्दी जल्दी हमें प्राप्त हो जाती है। यानी वैश्वीकरण के द्वारा क्या सूचनाओं का जो आदान प्रदान है वह काफ़ी सुलभ हो गया है, काफ़ी आसान हो गया। अब हमें सूचनाएं कहीं से भी मिल जाती हैं, अब सूचना प्राप्त करना आसान। दूसरा ढांचागत विकास हुआ है, कह सकते हैं कि हर राष्ट्रों में क्या जो विकास की परियोजना है वह बढ़ रही। वैश्वीकरण के द्वारा क्या रहा, एक देश दूसरे देश का क्या विकास कर रहे हैं, एक देश दूसरे देश में जाकर के जब अपना कंपनी लगाता, फैक्ट्री लगाता है, जब निवेश करता तो दूसरे देश के क्या नीतिगत विकास है, ढांचागत विकास है, यानी हर जो कंट्रियां हैं वो वैश्वीकरण के द्वारा किया गया डेवलप हो रही हैं। विदेशी मुद्रा का प्रवाह होता है, जैसे आपने देखा कि भारतीय लोग जो हैं वह विदेशों में कमाने जाते हैं, तो उससे हमारे देश में क्या विदेश की मुद्रा, विदेशी मुद्रा का भी प्रभाव बहुत ज़्यादा हो रहा है। जैसे हमारे देश को लोग अमेरिका जाते हैं, कनाडा जाते हैं, चाइना जाते हैं, तो उस देश की करेंसी भी हमारे देश में आती है, जिससे हमारे देश में क्या विदेशी पूंजी का जो प्रवाह है वह काफ़ी बढ़ रहा है। रे सेवा क्षेत्र में उन्नति हुई। अगर सेवा क्षेत्र की बात करें, जैसे मैंने आपको बताया कि अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, ये जो सारी कंपनी है, जैसे आप मोबाइल की जितनी भी सारी कंपनियां हैं, नोकिया थी, उससे पहले आप कह सकते हैं जो हमारी जो सैमसंग सैमसंग है, सैमसंग है, एप्पल है, ये कहाँ की कंपनी है? ये विदेशी कंपनी है, फिर भी हमारे देश के लोगों को क्या कर रही हैं, सेवाएं दे रही हैं। जैसे अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, यानी भारत के लोग भी क्या इन कंपनियों से क्या अपनी सेवाएं, एक कह सकते हैं वैश्वीकरण हुआ तभी तो हम लोग क्या कर रहे हैं, इन कंपनियों का लाभ उठा पा रहे हैं। दूसरा, कीमत में कमी आई। जब एक ही प्रोडक्ट को कई सारी कंपनियां बना रही हैं तो उससे क्या हो रही है, कीमत में कमी आ रही है। जब एक ही मान लीजिए मोबाइल था भारत में, आपने सुना कि जब सिर्फ मोबाइल सिर्फ नोकिया बनाता तो भारत में मोबाइल बहुत महंगे बनते। जब चाइना की कंपनियों ने मोबाइल बनाना शुरू किया तो भारत में जो मोबाइल के रेट थे वो क्या रहे, धीरे धीरे कम हुए। जैसे आप कह सकते हो कि कीमत में कमी कैसे आई, जैसे जैसे पहले जो आपका मोबाइल का जो रिचार्ज होता था बहुत महंगा होता था, लेकिन जब से जियो आया है उसने क्या कर दिया, एक प्रकार से उसने एक प्रकार की प्रतिस्पर्धा हुई है, और जिसमें क्या हुआ कि मोबाइल के जो रिचार्ज के रेट थे वो क्या हो गए, धीरे धीरे डाउन हो गए, लेकिन अब फिर धीरे धीरे वो बढ़े। लेकिन कह सकते हैं कीमतों में कमी आती है कि वैश्वीकरण होने से क्या होता है कि जब एक ही प्रोडक्ट को कई सारी कंपनियां बनाती हैं तो कंपनियां क्या करती हैं, एक कंपनी को दूसरी कंपनी कम करने के लिए क्या करती है, अपने रेट को कम कर दे, यानी कीमतों में कमी। गुणवत्ता में सुधार होता है। जब एक ही प्रोडक्ट कई सारी कंपनियाँ बनाती हैं तो उनमें क्या कंपटीशन रहता है, और जो कंपनियाँ होती हैं ज़्यादा से ज़्यादा अधिक से अधिक गुणवत्ता पर ध्यान देती है, ताकि उनकी गुणवत्ता यानी क्वालिटी पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है। वैश्वीकरण होने से जो प्रोडक्ट बन रहे हैं, जो वस्तुएं बन रही, जो खाने पीने की वस्तुएं बन रही, उनकी क्वालिटी पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया, ये वैश्वीकरण के द्वारा ही संभव हो पाया। प्रतियोगिता मूलक बाजार, यानी अब बाजार में क्या एक प्रकार का कंपटीशन हो गया। जब जब बाजार में कंपटीशन नहीं रहेगा तो कोई भी कंपनी अपने प्रोडक्ट को कितने भी दाम में बेचेगी और क्वालिटी पर कोई ध्यान नहीं। लेकिन अब मार्केट में क्या हो गया, एक प्रकार से आप देखोगे तो कंपटीशन हो गया है, ठीक है। एक कंपनी दूसरे कंपनी को अपना कंपटीटर के तौर पर प्रतियोगिता मूलक बाजार बने, यानी अब मार्केट में क्या हो गई, एक प्रकार से बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो गया, प्रतियोगिता हो गई। अगला, रोजगार में अवसर में बढ़ती। जब एक कंपनी दूसरे देश में जाकर के क्या लगा रही है, अपना अपना उद्योग को लगा रही है, अपने उद्योग धंधे ले, तो हमारे देखो मान लीजिए हमारे देश में अमेरिका की कंपनी लग रही है, जापान की कंपनी लग रही है, चीन की कंपनी लग, इससे क्या रहा कि हमारे देश के लोगों को क्या रोजगार मिल रहा ना, रोजगार के अवसर में बढ़ोतरी हुई। नहीं, वैश्वीकरण होने से क्या रहा, रोजगार के जो अवसर हैं वो बढ़ रहे हैं। वैश्वीकरण के द्वारा ही जो रोजगार है उसमें क्या हुआ, वृद्धि हुई। रोजगार के अवसरों में क्या बहुत ज़्यादा वृद्धि हमें देखने को मिले, ये वैश्वीकरण के द्वारा ही हो, हो पाना संभव है। अगर वैश्वीकरण हुआ तभी तो रोजगार हमारे देश में बढ़ा है।
नेक्स्ट देखिए इसमें क्या रहा है, वैश्वीकरण के प्रभाव आएंगे, ठीक है। तो वैश्वीकरण के अब इसमें देखेंगे नकारात्मक प्रभाव, ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। वैश्वीकरण के नकारात्मक प्रभाव या निगेटिव पॉइंट को बताइए। अब इसमें जो क्वेश्चन आता है मैं उस क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूँ और क्वेश्चन को आप सब ना थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन क्या था, वैश्वीकरण का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। वैश्वीकरण का क्या आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। तो सबसे पहले वैश्वीकरण के नेगेटिव प्रभाव भी बहुत ज़्यादा है। अगर अभी तक हमने सकारात्मक आपको बताए तो हम नकारात्मक प्रभाव को देखते हैं, यानी वैश्वीकरण के नकारात्मक प्रभाव क्या-क्या पड़ रहे हैं। तो नकारा पहला क्या, आर्थिक संस्कृति साम्राज्यवाद को बढ़ावा, यानी एक प्रकार से साम्राज्यवाद को बढ़ावा मिला। जैसे आपने देखा होगा कि चीन इतना ज़्यादा अर्थव्यवस्था को बढ़ा लिया है कि वो प्रकार का आर्थिक साम्राज्यवाद उसने बना लिया। अब देखो आपने सुना होगा कि पाकिस्तान पर एक प्रकार से चीन क्या व्यापार के द्वारा, यानी कह सकते हैं आने वाले समय में जो चीन रहेगा वो एक प्रकार से क्या करेगा, अर्थव्यवस्था के आधार पर अपने साम्राज्य को बढ़ा लेगा। जैसे आपने देखा कि भारत में जो पहले जो भारत जो गुलाम हुआ था अंग्रेजों का, क्या आई थी हमारे देश में एक कंपनी के रूप में ही तो आई थी ईस्ट इंडिया कंपनी, लेकिन क्या क्या उसने भारत को गुलाम बना लिया। उसी प्रकार से जो आज प्रेजेंट टाइम में चाइना है वो क्या कर रहा है, अपने आर्थिक साम्राज्यवाद को बढ़ा रहा है और अपने प्रोडक्ट को दूसरे देश में जा करके बेच करके खुद को मजबूत कर रहा है। दूसरे देशों की क्या, दूसरे देशों की अर्थव्यवस्था कमजोर रही, यानी कह सकते हैं कि आर्थिक साम्राज्यवाद को बढ़ावा मिला वैश्वीकरण के द्वारा, आर्थिक साम्राज्यवाद को बढ़ा। दूसरा, अमेरिकी संस्कृति का वर्चस्व बन गया। एक प्रकार से जो वैश्वीकरण है उसको कई सारे थिंकर कहते हैं कि वैश्वीकरण एक प्रकार की क्या है कि अमेरिका की जो संस्कृति है उसको बढ़ावा देने के लिए उन्होंने क्या कर रखा है, एक प्रकार से उम, अपनी संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए वैश्वीकरण वाला नाम दे रखा है। यानी वैश्वीकरण में हम क्या देखते हैं, अमेरिका की ही संस्कृति को तो बढ़ावा मिलता है, एक प्रकार से अमेरिकन संस्कृति को बढ़ावा मिलता है, बल्कि अन्य जो संस्कृतियाँ, अन्य जो देश हैं वो डेवलप नहीं हो पा रहे हैं, वो सिर्फ अमेरिका अपनी ही संस्कृति को क्या कहता है उसमें बढ़ावा। श्रमिकों का भी शोषण होता है वैश्वीकरण के द्वारा। क्या हो रहा कि जो मजदूरी है वो घट रही है, श्रमिकों का शोषण होता है। दूसरा, वैश्वीकरण के द्वारा बहुत सारी मशीनें लग गई हैं, बहुत सारे नए नए उपकरण आ गए। अब मजदूरों की, मजदूरों को भी क्या होती है, कंपनियों में छटनी हो जाती है, बेरोजगारी बढ़ रही, वैश्वीकरण के कारण बेरोजगारी भी बढ़े। वैश्वीकरण के कारण बेरोजगारी क्यों बढ़े, क्योंकि अब ज़्यादा हर काम जो पहले मनुष्य करता था अब क्या उसको मशीनें कर रही हैं, रोबोट्स के द्वारा काम कर रहा है, जिससे क्या मनुष्य जो नौकरियां पाता था उनको पानी, हम लोग नौकरियां यानी इंसानों को तो नौकरियां मिलती नहीं, बल्कि उसके स्थान पर रोबोट हैं। जैसे कंप्यूटर आ गया वैश्वीकरण के द्वारा, क्या कंप्यूटर आया तो कंप्यूटर आने से क्या बहुत सारे लोगों का रोजगार छिन गया, रोजगार में कमी आई, यानी श्रमिकों का शोषण भी बढ़ रहा है और रोजगार में कमी भी आती है। दूसरा, कृषि क्षेत्र का महत्व कम है। अब देखोगे जो एग्रीकल्चर सेक्टर उसका महत्व कम हो रहा है, यानी खेती किसानी में अगर देखोगे तो उसका महत्व घट रहा धीरे धीरे। जो खेती का महत्व है, लोग खेती करना नहीं चाहते क्योंकि अब वो, अ, किसी अन्य सेक्टर में जाना चाहते हैं। कृषि का जो क्षेत्र था उस क्षेत्र में भी अगर आप देखोगे तो काफ़ी कमी हमें देखने मिले।
उपभोक्तावाद बाजार में की प्रवृत्ति बढ़ गई, यानी अब अगर हम देखेंगे उपभोक्ता या यानी हम लोग सिर्फ खाने पीने की चीज़ों पर ही ज़्यादा ध्यान देते हैं, यानी हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना चाहते हैं, कंजप्शन करना चाहते हैं, हर चीज़ को क्या खाना चाहते हैं, यानी अब हर चीज़ को उपभोक्तावाद जो बाजार था वो बाजार बढ़ रहा है। तीसरा, लघु उद्योगों की चुनौती, वैश्वीकरण के द्वारा जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उनको ही लाभ मिल रहा है, लेकिन जो छोटे छोटे उद्योग होते हैं या जो राष्ट्र हमारे देश में जो कुटीर उद्योग हैं, जो छोटे छोटे व्यापार होते हैं, छोटे छोटे उद्योग होते हैं, उनको वैश्वीकरण के द्वारा लाभ नहीं मिल पा रहा, बल्कि इसका लाभ, वैश्वीकरण का लाभ बड़ी कंपनियों को ही मिल पाता है, छोटी कंपनियों को इनको किसी प्रकार का लाभ नहीं मिल पा रहा, बल्कि उनकी चुनौतियां बढ़ रही और छोटी कंपनियां जो होती हैं उन एक प्रकार से कह रहा हूँ उनको नुकसान हो रहा और छोटे छोटे जो उद्योग होते हैं वह उद्योग धंधे धीरे धीरे बंद हो रहे हैं। भिन्न प्रभाव में यानी परिणाम कहते हैं, यानी वैश्वीकरण का एक प्रकार से नेगेटिव प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ा है। राष्ट्र की जो संप्रभुता उसमें कमी आई, यानी राष्ट्र अब क्या कर सकता, उसके जो संप्रभुता, उसके जो राइट थे, जो अधिकार थे, उसमें धीरे धीरे कंपनियाँ हैं, बल्कि आपने देखा कि कई सारी ऐसी कंपनियाँ, विदेशी जो कंपनियाँ हैं, उनका जीडीपी, उनका जो टर्नआउट है किसी किसी राज्य की जीडीपी से भी ज़्यादा है। बल्कि अब जो विदेशी कंपनियां होती हैं, बल्कि वो तो राज्य को कहती हैं कि हमारे लिए कानून को आसान करो, सरल करो, इस प्रकार राष्ट्रों पर क्या करती हैं, दबाव बने रहे, यानी वैश्वीकरण के नकारात्मक प्रभाव भी काफ़ी पड़ रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि श्रम, श्रम में एक प्रकार से कह सकते हैं श्रम कम हुआ, मजदूरी कम मिलने लगी है, या श्रमिक श्रमिक जो है वो धीरे धीरे बेरोजगार है वैश्वीकरण के द्वारा। वैश्वीकरण दूसरे तो कह सकते हैं राष्ट्र राज्य की जो संप्रभुता है उसमें भी कमी आ रही। राष्ट्र राज्य जो बहुत ज़्यादा ताकतवर हुआ करते थे, अब राष्ट्र के कारण क्या हो रहा है, राष्ट्र राज्य में क्या अब अंतर्राष्ट्रीय जो कानून होते हैं उसमें दखलंदाजी बहुत है। राष्ट्र के आंतरिक मामलों पर जैसे यूनाइटेड नेशन जैसी संस्थाएं क्या दखलंदाजी करते हैं, सिर्फ वो वैश्वीकरण के नाम पर क्या एक राष्ट्र के जो आंतरिक मुद्दे हैं उसमें दखलंदाजी हो रही है। राष्ट्र की जो संप्रभुता है उसको कह सकते हैं कि वैश्वीकरण के द्वारा गहरा धक्का लगा है और राष्ट्र की, राष्ट्र की संप्रभुता पर अब एक प्रकार से कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय भी हम कोई भी, जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे चीन के साथ रिश्ते खराब हो जाते हैं लेकिन फिर भी व्यापार चलता रहता है, पाकिस्तान के साथ रिश्ते खराब हो जाते हैं फिर भी व्यापार चलता रहता है। ये क्यों भारत क्यों भारत सरकार क्यों नहीं रोक पाती? क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का ही प्रेशर बना हुआ है। यानी एक प्रकार से कह सकते हैं कि वैश्वीकरण से परिणाम के द्वारा हम किसी भी देश जो ट्रेड करता है उसको रोक ही नहीं सकते, चाहे उस देश के साथ हमारे कितने भी रिश्ते खराब हो जाए। तो ये कह सकते हैं कि वैश्वीकरण के नकारात्मक प्रभाव हैं, ये इनको जरूर कर लेना। ये आलोचनात्मक मूल्यांकन लिख करके आता है, इसको करना। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। vaishvikaran ke aayam क्या है और वैश्वीकरण होता है, और इसका इससे पहले भी एक वीडियो मैंने बना रखा है, चैनल पर जाकर के आप सब लोग अगर चेक करेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा और वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना कर लेना। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।